नमस्कार दोस्तों आप देखेंगे टेक्निकल सांतनुराज यूटीब चैनल मैं हूँ सांतनुराज तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करेंगे डल्जिक्स का 2GB DDR2 रें तो मैंने इसे अमेजन से पर्चेश करा था यह मुझे करीबन 620 रुप मैंने इसे लिया था तो मैं इसका लिंक दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा जिससे आप लोग भी जाके वहां जाके बाइक कर सेखेंगे तो चलिए इस वीडियो का हम सुरू करते हूँ तो मैं इसे कट कर रहा हूँ तो दोस्तों यह एक DDR2RAM है तो यह मेरी बहुत ही पुरानी PC का तो दोस्तों यह 2GB का DDR2RAM जिसका हर्ट से हर्ट से मेश्यट Everlasting Electronic 100% Tested Memory Mental Premium Quality है तो यह इसमें VNT दिया गया है तो यह VNT और इसमें आप पीछे करेंगे तो यहाँ आपको Home Memory Product Private Limited का यह Sold किया गया है जहां से 100% तो यह Home Memory Product Private Limited के द्वारा भिशा गया है तो यह Product 2GB DDR2 Memory Material है इसका MRP आप ओरिजिनल देख सकते हैं सारे 800 का है और यहां इसका मैंसल खेंगे है Logics 2GB DDR2 800 MHz तो यह Dim Memory Material है तो यह मैं इसे Slot 2 में इंस्टॉल करूंगा तो मैं इसे Cut करके खूल करके देखता हूं तो दोस्तों मैं इसे इंस्टॉल करके आपको देखाता हूं तो यह देख रहे हैं आप RAM बहुती साइन लग रहा है तो यह मुझे बहुती प्रीमियम लिप का Logics TDR2 2GB RAM तो मैं इसे इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूं की सिस्टम कैसा परफॉर्म करता है तो दोस्तों मैं बतातूं मैं इसे अपने Slot 1 2GB जो मैंने Hynix यूच किया था और Slot 2 जो 1GB यह डाटा का सिपे मैं रिप्लेस करूंगा तो दोस्तों यह देख रहे है यह मेरा CPU तो मैं इसे ओपन करका को दिखाता हूं और मैं इसका स्पेस्पिकेशन बताता हूं तो दोस्तों यह पहुत ही पुरानी PC है जिसमें पाउर सपलाई सारे 400W का लगा हूँ है और मैं मदरबोड यूच कर रहा हूं और इसमें मैं 2GB का Jotek का Graphic Card यूच कर रहा हूं और इसमें मैं सारे 300GB का Harddex यूच कर रहा हूं इसमें एक CD Writer है तो मैं इसे 2nd Slot से रिप्लेस करूंगा डॉल्जिक्स कर रहा है तो मैं आपको देख रहता हूं इसे Open करके तो दूस्तों यह देख रहे हैं यह A Data का 1GB का RAM है तो मैं इसे सीख जगा के रिप्लेस करूंगा डॉल्जिक्स का 2GB RAM तो यह अब देख रहे हैं डॉल्जिक्स का 2GB RAM है तो मैं इसे insert करता हूं इसमें आपको पियर दिखना है उसके बाद आपको Direct RAM Insert Slut में डालना है इसके बाद आपको डोसाइट प्रेस करना है प्रेस करने पर आपको एक आवास से आएगी इसमें यह इस RAM पूतल किए तो दोस्तों आप यहां पर देख रहे हैं इंस्टॉल मेमरी बताया जा रहा है चार जीवी रहा है तो यहां सक्सेस्फुल ने इंस्टॉल हो गया है और इसमें से यूजेबल मेरा है 3.44 जीवी रहा है तो मैं आपको स्प्यूजेट से भी दिखा देता हूं ओपन करके कि यहां कितना वल्टेज यह ले रहा है और इसमें कुन सा चीप डाला गया है तो मैं आपको स्प्यूजेट करके दिखा जीता हूं तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहां मैंबॉर्ट मेमोरी इम बताया जा रहा है डीडी आर्टू चार्जवी बाइट तो डी रैम फ्रिक्वेंसी आप देख रहे हैं यहां एफस्वी पाइप ओक लॉक ही सब यहां पर मेंशन किया गया है अब उसके बाद अगर देखें है तो फस्वाट में मेरा डीडी आर्टू का टूजवी रहे है मैंने मैक्स बैंडवीट पीसी टू शिक्स्टी फॉर हंड्रेड यह 5-100 MHz का ले रहा है तो मैंफ्सक्शर भापी एन वन ऐस नेट्ट्राउनिक यह स्लॉट वण का है तो स्लॉट वन में में मेरा हान निक्स का है PC2 6400 400 MHz और यह पार्ट नमबर यहां 100 हो गया है तो लोस्तों इसका वॉल्टेज यहां बताया गया 1.80 वोल्ट और स्लाट 1 में कि यहें दूनों पैर हो गया है कि दिस दोस्तों अब देख रहे हैं व॥ल्ट का जो मैंने इन्सेट किया था तव यह तो है त्चाषी विडियो कि आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर आप अच्छा लगा तो आपईसे लाइक करें एपने दोस्टों गसा सेड़ के अगर आप मेरे चैनल पर नहीं आए तो इस चैनल को सब्सक्रायब कर दें तौन इस-इस से प्रेस कर दें जिससे मेरे वीडियो का आपको नोटिपिकेशन मिलती रहे थैंक्यू सो मच